कहानियों के संसार में अपने सभी मित्रों का एक बार पुनः स्वागत है। आज मैं आपके समक्ष susham bedi के उपन्यास pani kera budbuda की कथा प्रस्तुत कर रही हूँ। उपन्यास अमेरिका की पृष्ठभूमि में लिखा गया है, लेकिन इसकी बेचैनियाँ सार्वदेशिक। एक दिन अचानक जब वह रोहन को तैयार कर रही थी, उसका पति धड़धड़ाता हुआ कमरे में घुसा। अनुराग भी उस सुबह उसके घर में ही था और बैठक में अखबार पढ़ रहा था। पिया का सिर झुका हुआ था क्योंकि वह रोहन के जूते के तस्मे बांध रही थी। रोहन की मीठी मीठी बातों के बीच उसे घर में आए तूफान का एहसास तक न हुआ। अचानक जोर से एक मुक्का उसकी नाक पर लगा। पिया की आंखों के आगे अंधेरा छा गया। वह फर्श पर औंधी हो गई। सारा चेहरा ही दर्द से सुन्न हो रहा था। इससे पहले कि वह समझ पाती कि हुआ क्या, कान में पड़ रहे थे पति के तड़तड़ाते शब्द, इश्क लड़ाना था पराये आदमियों से, इसीलिए छोड़ा ही मेरा घर। देखता हूँ कैसे रहती है अकेली तू, तेरे सारे अरमान यहीं निकाल कर रख दूंगा। छिनाल बदचलन कहीं की। तू सोचती है कि मुझे पता नहीं लगेगा तेरे लक्षणों का? पाताल से भी निकाल कर रख दूंगा तुझे। पिया ने होश संभालते ही किसी तरह कहा, मैं तुमको छोड़ चुकी हूँ, तुमको कोई हक नहीं इस तरह मेरा पीछा करने का। तुम मेरे खसम नहीं हो। एक दो खून की बूंदें उसके ब्लाउज पर गिरी तो पिया को एहसास हुआ कि उसकी नाक से खून बहने लगा था। खसमाणु खानी, मैं तुझे अमेरिका लेकर आया, अब चार पैसे क्या कमाने लगी? अपने आप को बड़ी तीस मार खां समझने लगी। अब अब तक तो मैं ही पाल रहा था तुझे, मेरे ही बूते तूने इम्तिहान पास किया, तेरे बच्चे को रखा कि तुझे नौकरी मिले। तू बात क्या करती है? जो कुछ तू आज बनी है ना, जिसका घमंड तेरे सिर पर चढ़ा है, मैं ना होता तो कुछ नहीं होना था। चल तू वापस अपने घर, सबक सिखाता हूँ तुझे। और वह पिया को बालों से पकड़कर घसीटने लगा। पिया ने अपने हाथों के लंबे नाखूनों का इस्तेमाल से अपने बाल उसके हाथों से छुड़वाए और बोली, इस तरह वहशत पर उतर आओगे तो जानते हो ना अंजाम, इसीलिए तो अलग होना पड़ा। दामोदर अपने हाथों को मलता हुआ चिल्लाए जा रहा था, एहसान फरामोश, खबरदार जो अलग होने की बात की, खून पी जाऊंगा मैं तेरा। पी के तो देख, लिहाज करती हूँ तेरा, वरना अभी पुलिस को फ़ोन कर दूँ तो फिर देखना क्या हाल होता है तुम्हारा। बड़े पर निकल आए हैं ना तेरे, साली कुत्ती पुलिस की धमकी देती है।
जा, कर ले फोन, नहीं डरता मैं तेरी धमकियों से। आज तुझे घर वापस चलना ही पड़ेगा, आग लगा दूंगा तेरे इस घर को। अनुराग अखबार के दोनों पन्नों के पीछे मुंह छुपाए खामोश यह सब सुन रहा था। गलती उसकी ही थी कि जब अखबार उठाने गया तो अपार्टमेंट का दरवाज़ा खुला ही छोड़ दिया था, वरना इस तरह अंदर न घुस पाता वह। खैर, मियाँ बीवी के झगड़े में दखल देना सही नहीं था। यह भी जान रहा था कि बीवी की सारी बुराई की जड़ जिस अनुराग की उपस्थिति को माना जा रहा था, उस अनुराग ने पिया को घर से अलग होने की सलाह कभी नहीं दी। वह तो उल्टे उसे समझाता था कि अकेले रहना बहुत मुश्किल होगा, वह भी छोटे बच्चे के साथ। उसने तो पिया को विवाह जैसी चीज़ का कोई आश्वासन भी नहीं दिया था। अनुराग विवाह के झमेले में कभी पड़ना ही नहीं चाहता था, पर अब पिया के पति का व्यवहार देखकर तो उसके भी रोंगटे खड़े हो रहे थे। कनखियों से उसने पति के चेहरे पर गौर किया तो वह किसी भूखे खूंखार जानवर सा वहशीपन लिए लाल तमतमाया हुआ था। अनुराग के भीतर घबराहट की एक लहर सी सरसरा गई। मन ही मन उसने खुद से कहा, यहाँ से तो भाग चलना चाहिए, यह कहाँ फंस गया मैं? मियाँ बीवी की लड़ाई में मेरा क्या काम? वह यूं भी शांति, समरसता और सौंदर्य का पुजारी था। पिया का जो रूप अब तक वह देखता रहा था, वह हमेशा बहुत सुख देने वाला, मन लुभावना और सुहावना था। आज यह मार और गालियाँ खाती हुई पिया से उसका क्या सलूक होना चाहिए, वह एकदम बिफर गया। उसके मन में उस स्थिति से सिर्फ पलायन की प्रवृत्ति हो रही थी, लेकिन अचानक झगड़े के बीचों बीच भाग उठना भी संभव नहीं हो पा रहा था। अपनी कुर्सी में ही दुबका रहा। पिया चीख रही थी, कह दिया ना, मेरा तुझसे कुछ लेना देना नहीं, ना ही उस जेल में कभी वापस जाऊंगी। मैं तेरा ख्याल रखता हूँ और तू उसे जेल कहती है, लानत है तुझ पर। ऐसी बेशरम कुत्ती औरत ना तो कभी देखी ना खुदा करे देखनी पड़े। ऊपर से तो ऐसे भोली बनती है कि जैसे दुनिया जहान का कुछ पता ही नहीं, और अंदर ही अंदर ऐसे रंगरेलियां रच रही है कि किसी को कानों कान खबर तक ना हो, रंडी कहीं की। मुझे पता होता ना तेरी कुजात का तो कभी शादी करके तुझे यहाँ न लाता, तूने तो मुझे कहीं का ना छोड़ा। उसी क्रोधित रौ में वह अनुराग के पास पहुंच गया और उसका अखबार खींचता हुआ बोला, जिसको भोली भाली समझकर रास रचा रहे हो ना, कल को वह तुमको भी धगता बता देगी। क्या समझते हो, जो पति की ना हुई वह तुम्हारी हो जाएगी? ठीक है, तुम भी कर लो ऐश, धो लो हाथ बहती गंगा में। या गली मोहल्ले की कंजरी कुत्ती अब मेरे भी किस काम की। उसी आवेश में उसने रोते हुए रोहन को उठाकर गोदी में चढ़ाया और बोला, जा तू अपने यारों के साथ, मेरा बेटा नहीं रहेगा कंजरों के घर में, ले जा रहा हूँ इसे अपने साथ। तेरे जैसी औरत से पलवाकर इसे कंजर नहीं बनाना, खुद देखभाल करूँगा।
और वह तूफान सा ही घर के बाहर भी निकल गया। पिया खामोश हक्की बक्की सी वहीं ज़मीन पर बैठी रही, जिसमें जैसे जान ही नहीं थी। सीढ़ियों से नीचे उतरते पति की गोद में चीखते रोहन की आवाज़ें आ रही थी, मम्मी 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 के पास जाना है, मम्मी। और वह अपने टॉप के किनारे से ही नाक से बहती खून की बूंदें पूछ रही थी। हिम्मत नहीं थी जिसमें कि दामोदर के पीछे भागकर रोहन को छीन लाए। वे नीचे उतर गए तो अपार्टमेंट में खामोशी छा गई। कुछ पल में अनुराग उठकर उसके पास आया और बोला, मैं चलता हूँ। पिया को कुछ सूझा नहीं, एक धक्का सा लगा। अभी दामोदर के आघात से तो मुक्त हुई नहीं थी, अब अनुराग भी। शायद भीतर कहीं हल्की सी उम्मीद थी अनुराग से सहानुभूति या आश्वासन पाने की, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। एक दहशत सी महसूस हुई और पिया के मुंह से निकला, तुम भी चल दिए, अभी कुछ देर रुको ना। रहने दो, मूड तो ऑफ हो ही गया है, चलता हूँ। पिया ने उठने की कोशिश की, नाक के आसपास का हिस्सा सूज गया था और सख्त हो रहा था। सोचा कि गुसलखाने में जाकर देख तो ले क्या हालत है उसकी, कहीं नाक की हड्डी तो नहीं टूटी, यह सूजन क्यों? पर तन मन पस सा हो रहा था। बहुत बेचारगी से उसके मुंह से निकला, मुझे डॉक्टर के पास ले चलोगे? खुद ड्राइव नहीं कर पाऊंगी। अनुराग बेपरवाही सी दिखाता हुआ बोला, इसकी ज़रूरत तो नहीं होनी चाहिए, खून ज़्यादा थोड़ी बह रहा है, अब तो बहना बंद भी हो गया, कोई ज़्यादा चोट तो नहीं दिखती मुझे। गुसलखाने में चलकर धो लो, फिर अस्पताल तो तुमको जाना ही है, वहाँ दिखा भी देना। अपने अस्पताल में दिखाना क्या ठीक होगा? सब जानते हैं मुझे वहाँ, पूछेंगे कि क्या हुआ था तो क्या बताऊंगे। नहीं नहीं, तुम मुझे किसी दूसरे अस्पताल ले जाओ जहाँ कम से कम मेरी जानकारी के लोग तो ना होंगे। शायद एक्सरे वगैरह की ज़रूरत भी पड़े, सूजन शुरू हो गई है। मुझे तो कोई बड़ी बात नहीं लगती, तुम वैसे ही घबरा रही हो। अगर ज़्यादा सूजन हो गई तो फिर दिखला देना। अभी तो अपने अस्पताल चलते हैं, काम का वक्त भी हो रहा है, मुंह साफ करके कपड़े बदल लो तो निकलते हैं। पिया को लगा कि शायद वही इसे घबराहट में बड़ी बात बना रही है। अनुराग ठीक ही कह रहा है कि कुछ हुआ नहीं, हल्की सी चोट है, सो अपने आप ठीक हो जाएगी, डॉक्टर या अस्पताल की कोई ज़रूरत नहीं है। चलो उठो, देरी भी हो रही है। ठीक है तो अपने अस्पताल ही चलते हैं, ज़रा हाथ धोना। अनुराग के हाथ का सहारा लिए वह उठी और गुसलखाने की तरफ चल दी। मनी मन सोचती रही, बेचारे अनुराग का भी कैसी सुबह से वास्ता पड़ा, उसका भी मूड खराब हो गया। दामोदर ने तो अनुराग का कोई लिहाज नहीं किया, उल्टे उसे भी खरी खोटी सुना दी। पता नहीं मन में क्या सोच रहा हो, उखड़ा उखड़ा सा दिखता है। कपड़े बदल कर लौटी तो उसे अपनी चोट से ज़्यादा अनुराग की सुबह खराब हो जाने का ख्याल था।
I am sorry Anurag, मुझे माफ़ कर देना प्लीज़। ठीक है, अब तुम्हारे लिए यह भी तो सहना ही होगा, मुस्कुराते हुए अनुराग ने कहा। बस अब इस शहर में और न रह सकूंगी, पिया ने जैसे अपने आप से ही कहा था। अनुराग ने सुना तो कहा, मैं रेजिडेंसी ख़त्म होते ही न्यूयॉर्क जा रहा हूँ, एक नौकरी मिल गई है, तुम्हारे लिए भी कह दूँ, ये लोग अभी से हायर कर रहे हैं। एक लंबा सफ़र तय कर चुकी है पिया भी इस देश में। अमेरिका आने की कोई योजना नहीं थी उसकी। वहीं एमबीबीएस करके एक अच्छे से अस्पताल में नौकरी कर लेना, यही मंशा थी उसकी। पर पिताजी की मौत के बाद से मासड़ जी पीछे ही पड़े रहते कि इसकी अब शादी कर दो। फिर एक दिन अपने ही भतीजे का रिश्ता लेकर आ गए। बड़ा लायक लड़का है, इंजीनियर है और आगे पढ़ने अमेरिका गया था, बहुत अच्छी नौकरी पर है। पिया भी डॉक्टर बन गई है, अमेरिका में बढ़िया नौकरी मिल जाएगी और चाहिए ही क्या, देखे जाने खानदान का लड़का है, आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। भाई मेरे अपने भाई का बेटा है, बचपन से उसे देख रहा हूँ, लायक बच्चा है। और अपनी पिया भी। वैसे वह कहता भी है कि लड़की डॉक्टर वगैरह ही हो ताकि अमेरिका में आसानी से काम कर सके। वह काम करने वाली लड़की को चाहता है। माँ ने ऐसा बतलाया तो खटाक से विरोध किया था पिया ने, मुझे नहीं जाना अमेरिका वमरीका। पापा तो चाहते थे कि यहीं बारामूला में दवाखाना खोलूं, अब किस्मत ने अगर दिल्ली में लाकर मारा है तो यही सही, अब फिर से नहीं उखड़ना मुझे। कश्मीर छोड़ने का कष्ट माँ को भी कम नहीं था। यूँ तो पिया के पिता भी कश्मीरी ही थे, माँ पंजाबी थी, लेकिन पति की ज़मीन से उनको भी बहुत लगाव हो गया था। यूँ भी शादी के बाद लड़की का सब कुछ पति का घर ही होता है, वहीं की हो जाती है वह, वहीं की कहलाती है। उनके आसपास के सारे हिंदुओं को अपने घर छोड़ने पड़े थे। चूँकि वे पंजाब में बड़ी हुई थीं, सो दिल्ली उनको रास आ गया। भाई बहन भी यहीं आकर बस गए थे, लेकिन पिया के पिता तो खालिस कश्मीरी पंडित थे। वकालत भी खासी जमी हुई थी। दिल्ली में आते ही जैसे मुरझाने लगे। पता लगा कि कैंसर था। पता भी बहुत देर में लगा, जबकि नासूर भयंकर हो चुका था। बस एक ही उम्मीद, एक ही आस, बेटी बहुत लायक है, उसको डॉक्टर बनाना है। पिया भी लगी थी जी जान से। जिस दिन एमबीबीएस का परिणाम निकला, वह दौड़ती दौड़ती पापा के कमरे में पहुंची। अब वह पापा को एकदम तंदुरुस्त कर देगी, वह डॉक्टर बन गई है, वह खुद करेगी अपने पापा का इलाज। पापा की आंखें बंद थीं, नब्ज चल रही थी, पर न तो वे मुख से कुछ कह रहे थे, न आंखें खोली थी। पापा कोमा में जा चुके थे। क्या पापा ने सुना होगा जब वह पापा से परीक्षा परिणाम बतला रही थी? कितनी जोर से बोल रही थी। पापा ने सुना तो ज़रूर होगा, पर वे ना तो कुछ बोल पाए, ना ही जिसमें कोई हरकत हुई। शायद सुना हो पर कुछ कह ना पाए हों।
असमंजस बनी रहती है कि पता नहीं पापा ने उसकी बात सुनी या नहीं, और जिन पापा का वह अपनी डॉक्टरी सीखकर भी इलाज नहीं कर पाई, अब जैसे दुनिया भर के मरीजों का इलाज करती रहती है कि मानो जो पापा का कर्जा था, पापा का देय था, वही चुकाती रहती है। हर मरीज एक चुनौती बनकर आता है उसके सामने। पिया को उसे ठीक करना ही है, जो कुछ भी हो जाए। काश कि पापा कुछ देर और जिंदा रहते, उसको कुछ और मोहलत देते, शायद वह कुछ करके दिखा पाती। नहीं, अमेरिका नहीं जाएगी, तब पापा से और भी दूर हो जाएगी। यहाँ पापा न सही, पापा का एहसास तो है। कितनी चीज़ों में पापा की मौजूदगी पाती है। पापा के कमरे में वह खुद रह रही है। उसे ऐसा लगता है जैसे कि पापा यहाँ कहीं ना कहीं मौजूद हैं। पापा का थोड़ी ऊपर करके बात करना या चेहरे पर उसकी बात गौर से सुनने का भाव इतने जाने पहचाने हैं ना पापा के हाव भाव कि वह अक्सर उनको खुद से बातें करते देखती है। ज़िंदगी के हर कदम पर पापा उससे कुछ कहते रहते हैं या वह सोचने लगती है कि इस हालत में पापा क्या करते, क्या कहते, लेकिन पापा तो खुद ही चले गए दूर। फिर मामा जी ने मचाई हड़बड़ी, बेबाप बेटी को अच्छा वर मिल रहा है, कर दो शादी, वरना कहीं कुंवारी न बैठी रह जाए। ये तो अपने ही लोग हैं, मांग रहे हैं लड़की। लड़के को शौक है डॉक्टर लड़की हो, अमेरिका में खूब कमाएगी। पिया यहीं दिल्ली में नौकरी करना चाहती है। पिया ने माँ से यही जवाब देने के लिए कहा था। सोच लो, ऐसा घर नहीं मिलने वाला, सिर पर बाप ना हो तो लोग बाग कतराने लगते हैं। सबको बस यही फिक्र खाए डालती है कि बेबाप की बेटी को अब अच्छा वर नहीं मिलेगा। पिया बहुत चीखती है इस बात पर, यानी कि बाप का होना ही सब कुछ है, लड़के का व्यक्तित्व, उसकी लियाकत सब भी मायने। पिता के न रहने से पिया अचानक एक डॉक्टर से साधारण बेचारी लड़की बनकर रह गई, जिसके जल्दी से जल्दी हाथ पीले करके ससुराल विदा करना परिवार का धर्म हो गया था। अकेले पिया की चलती ही क्या, लड़का पसंद है या नहीं, उसकी शादी के बारे में क्या राय है, उसे कुछ भी नहीं पूछा गया। बस यही सलाहें सुनती रही कि अच्छा घर मिल रहा है, कमाऊ इंजीनियर लड़का है, अमेरिका जाएगी तो खुद भी ढेरों कमाएगी, और क्या चाहिए बढ़िया ज़िंदगी जीने के लिए, खुश रहेगी लड़की। उल्टे माँ तो पिया से ही कहे जा रही थी, तू अमेरिका जाएगी तो इसकी भी ज़िंदगी सुधर जाएगी, यहाँ पता नहीं कुछ मिले या ना मिले, तू इसका भी कुछ वहाँ जुगाड़ कर देना। माँ बार बार पूछ डालती, आखिर लड़के में खराबी क्या है जो तू नाना करती फिरती है, एक भी औगुन बता दे तो मैं मान जाऊँ तेरी बात, यूं ही फालतू में नखरे ना कर, हर किसी की तो सहूलियत दे रहे हैं, न दान न दहेज, फिर ऐसा मौका हाथ में नहीं आने वाला। तुझे अंदाज नहीं कि कितना बोझ होता है लड़की को घर पर बिठाए रखना, जब अपने घर चली जाती है तभी शांति मिलती है। मम्मी, आप मुझे बोझ क्यों समझती हैं? मैं तो कमाती हूँ, घर को मैं ही चला रही हूँ, तो बोझ कैसा? वो सब ठीक है, पर लड़की को कुंवारी कब तक बिठा सकते हैं? नहीं लड़की की कमाई खाकर ही खुश हैं हम। एक ना एक दिन तो ब्याहना ही है। अब अच्छा घर वर मिल रहा है, फिर जाने मिले या ना मिले, इसके भरोसे तो तुझे बिठाकर नहीं रखा जा सकता ना। समझौते घर में करने ही होते हैं, कोई भी लड़की कर सकती है। हर लड़की को इतना लचीला बना दिया जाता है कि वह हर तरह की तोड़ मोड़ के लायक हो सके। यह सच पिया ने खुद भी शादी से पहले नहीं जाना था। वह सबके कहने से मान गई कि ठीक जगह शादी हो रही है, वह सुखी रह लेगी। तब वह खुद भी नहीं जानती थी पति उसे मोम की गुड़िया की तरह अपने हाथों से ढालना चाहता है, तो पिया का अंतर चीख उठता। यह वह नहीं चाहती। वह असहमति असहमति जताती, वह बर्दाश्त न कर पाता। झगड़ा होता और झगड़े का अंत होता पिया की पिटाई पर। वह रो धो लेती, चुप कर जाती, पर मन भीतर विद्रोह की आग में तपता ही रहता। जब तक दिल्ली में रहा फिर भी ठीक ठाक चलता रहा। पति को शौक था भारत में बिजनेस शुरू करे। उसने बिजनेस की कोशिशें की तो पिया को भी मौका मिल गया अपनी नौकरी जारी रखने का। वह इस बात से बहुत खुश थी। मनी मन यह भी मनाती थी कि पति का काम यहीं चल पड़े ताकि वे दोनों यहीं बस जाएं। यहाँ सहेलियाँ थीं, परिवार था, बस काम और परिवार से मिलने मिलाने में वक्त जाने कहाँ चला जाता। पति भी दिन भर बिजनेस के चक्कर में धक्के खाता और कभी आशा भरा तो कभी निराशा के कड़वे घूंटों के साथ घर लौटता। पिया उसे समझा बुझा देती, प्यार देती, गाड़ी चलती रही। फिर दोनों के कुंवारे जिस्म भी मिले, युवा उर्वर धरती पर बीज गिर गिरा। बहुत जल्दी पिया गर्भवती भी हो गई। रोहन पैदा हुआ तो रोज़ माँ उसके पास आ जाती थी, आया भी रख ली थी, नौकरी जारी रही। पिया बच्चे और नौकरी में सुबह से शाम तक डूबी रही। पर जो जो दिन बीतते जा रहे थे उसका पति अशांत हो रहा था। सारी चिढ़न पिया पर उतरती। रोज भारत सरकार, भारतीय रवैयों, तौर तरीकों, रिश्वतखोरी, भ्रष्टाचार की एक न एक नई कहानी उसके साथ होती। एक दिन उसने साफ पिया से कह दिया, देखो मैंने तुम्हारे लिए यहाँ बहुत कोशिश कर ली, यहाँ बिजनेस नहीं चलने वाला। ये हिंदुस्तानी लोग इतने लालची, मक्कार, घूसखोर और निकम्मे हैं कि मैं तो इनके साथ वास्ता नहीं रख सकता। मुझे तो अमेरिका वापस जाना ही होगा। मेरी पेशेंस तो एकदम जवाब दे चुकी है। मैं तो जा रहा हूँ, तुम्हें आना है तो आओ, नखरे करने हैं तो यहीं पड़ी रहो। क्या करना चाहती हो तुम? पिया कब से रोज़ रोज़ यही कहानियाँ सुन रही थी। समझ गई कि अब कोई चारा नहीं बचा। पति इंजीनियर था, उसके पास हुनर था और उद्यमी भी खूब। अगर वह सफल नहीं हो सका भारतीय माहौल में तो वह और करेगी भी क्या? पत्नी को ही पति के पीछे पीछे जाना होगा। पिया के पास भी कोई विकल्प नहीं था। बोली, सुनो, तुम बेशक अपनी बुकिंग करा लो, तुम पहुंचकर घर वगैरह ले लो, मैं भी इधर अपना त्यागपत्र देती हूँ। रोहन भी साल से ऊपर का हो जाएगा, जब तुम सेटल हो जाओ तो हमें बुला लेना। हाँ, यही ठीक लग रहा है मुझे भी, तो मैं अपनी अमरीकी कंपनी से बात करता हूँ।
पिया अमेरिका आ जाती है। वह दामोदर की देखभाल भी करती है। दिल्ली में भी तो करती थी, पर वहाँ आया थी, नौकर था, माँ की भी मदद थी, सब कुछ सुचारू ढंग से चल रहा था। यहाँ सब कुछ अकेले ही करना था। घर संभालना, बच्चे संभालना, पति का ख्याल और ऊपर से नौकरी की तलाश और फिर नौकरी की भी संभाल। उसे घर के संचालन में दामोदर की हिस्सेदारी और सहानुभूति की ज़रूरत थी, पर दामोदर का व्यवहार अक्सर संवेदनहीन तानाशाह जैसा हो जाता कि वह घर की औरत है और उसी को घर के काम संभालने। एक दिन खाना नहीं बना पाई थी, समय नहीं था, थकी थकी काम से आई थी, जल्दी से डबल रोटी में पिछले दिन की बची हुई सब्जी डालकर सैंडविच बना दिया था। प्लेट समेत खाना फेंकते हुए बोला था, खबरदार जो मुझे कभी ऐसा खाना परोसा। इतना गया गुजरा कब से मान लिया मुझे कि सैंडविच खिलाकर टरका रही हो। जब अकेला रहता था तब भी इतना घटिया खाना नहीं खाया। सारे दिन में एक ही बार तो खाना होता है, उसमें भी चट्टी मारती है। पिया को भी गुस्सा आ गया, नहीं पसंद तो खुद बना लिया करो, तो तू किस लिए है, खाना बनाने के लिए हूँ? हो या नहीं, बनाना तो तुझे ही पड़ेगा और ठीक से ही बनाना पड़ेगा। चट्टी मार खाना यहाँ नहीं चलने वाला। और जो तू सोचती है कि मैं खानसामे का काम करूँ तो वह भी इस घर में नहीं होगा। बहुत सी बातें आए दिन होती रहती। पिया को लगा कि दामोदर यहाँ पूरी तरह से उसके जीवन को नियमित करना चाहता है। पिया को क्या करना चाहिए, किसमें फ़ायदा है, कैसे वह कमाए और जो कमाए वह कहाँ इन्वेस्ट करे ताकि उसकी आमदनी में और बढ़ोतरी हो। उसकी कमाई का पूरा कंट्रोल दामोदर पर ही था। दामोदर ने एक दोस्त से पता कर एक हिंदुस्तानी मित्र के क्लिनिक में पिया की पार्ट टाइम नौकरी लगवा दी। वहाँ तनख्वाह बहुत कम मिलती थी क्योंकि पिया के पास अभी केवल हिंदुस्तानी डिग्री और अनुभव था। जब घर के कामों से फुर्सत मिलती तो इम्तिहान के लिए पढ़ने बैठ जाती। यह तो जानती थी कि देर सवेर उसे रेजिडेंसी करनी ही है और अमेरिका में अपने आप को डॉक्टरी के अभ्यास में जमाना है। इसके लिए उसे इम्तिहान की तैयारी करनी होगी। ये अस्थायी नौकरी करना उसे अच्छा न लगता क्योंकि उसे लगता कि उनकी नज़र में वह एक निचले किस्म की डॉक्टर थी जिसके पास ना अमरीकी पढ़ाई थी ना अमरीकी अनुभव। वह यह सब हासिल करना चाहती थी। वह जानती थी कि मौलाना आज़ाद जैसे कॉलेज में पढ़कर और ऑल इंडिया मेडिकल इंस्टीट्यूट में काम कर वह यहाँ किसी से कम नहीं थी। यह भी मालूम था कि वह इम्तिहान ज़रूर पास कर लेगी। मेहनत करने की उसकी पुरानी आदत थी। कॉलेज के दिनों से ही सारी सारी रात जागकर विज्ञान की पुस्तकों को पचाया था उसने। फेल होना उसे कतई भी मंजूर नहीं। उसका मन था कि वह साइकेट्रिस्ट बने। इंसानी मन की गुत्थियों को समझने सुलझाने में उसकी दिलचस्पी थी। यहाँ यह भी संभव था, पर दामोदर चाहता था कि वह इंटरनल मेडिसिन करे या सर्जन बने। वह यही कहता था, यहाँ आई हो तो वही स्पेशलाइजेशन करो जिसमें पैसा है। साइकेट्रिस्ट कुछ नहीं कमाते, तुम्हारे पास तो दम है सर्जन बनने का, फिर क्यों नहीं बनती? सर्जन बन जाओ तो माला माल हो जाएंगे। ठीक है, न्यूरो सर्जन बन जाओ अगर दिमाग के विज्ञान में रुचि है तो। पिया विरोध करती, दिमाग नहीं दिल के विज्ञान में। खैर, दुलार करने वाले सारे रिश्ते तो भारत में ही छूट गए। पति भी दुलार न करे तो पिया कहाँ भटके। एक अनुराग ही है जिसके साथ पिया का रिश्ता हरा भरा और तरोताज़ा रहता है। हर बार उससे मिलना नव मिलन की उत्सुकता जैसा हुलास, उत्तेजना और रस से भरा होता है। कभी ऐसा नहीं लगा कि आदी हो गए हैं एक दूसरे के। लेकिन यह भी तो सच है कि रेजिडेंसी ख़त्म होने के बाद से उसे मिलना होता भी तो साल में दो चार बार ही, पर जब मिलते हैं तो ऐसे खो जाते हैं एक दूसरे में कि जैसे उनसे बाहर कोई दुनिया ही ना हो। अब ज़्यादातर साइकेट्रिक एसोसिएशनों की मीटिंगों में ही मिलना जुलना होता है। पिया की बहुत ख्वाहिश थी कि वह और अनुराग विवाह कर लें, शायद उसे अपने पूरे होने की सार्थकता मिल जाती। पर अनुराग कुछ ज़्यादा ही घबराता था शादी के नाम से। एक बार तो उसने यहाँ तक कह दिया, मैं तो तुम मियाँ बीवी की लड़ाई देखकर डर गया हूँ, ऐसे होते हैं पति पत्नी? ना बाबा ना, यह मेरे बस की बात नहीं। कहाँ तो यह कश्मीर की कली और कहाँ वह विकृत चेहरा। क्या कहा तुमने? और और क्या, कैसे तो घृणा और गुस्से से सिकुड़ा पड़ा था तुम्हारा चेहरा, वह लाल लाल खून की बूंदें। मैं तो डर गया था कि ऐसा भी होता है मियाँ बीवी का झगड़ा। लेकिन अनुराग, तुम्हारे साथ तो ऐसा कभी नहीं होगा। तुम्हारा मेरा रिश्ता कितना अलग है। दामोदर से मैंने कभी प्यार नहीं किया, घर वालों ने शादी कर दी, और तुम हिंदुस्तानी लड़की की हालत जानते हो, परिवार के आग्रह के आगे चुप हो जाना पड़ता है। सो तो है, पर मैं मैं तो शादी करूँगा ही नहीं। अच्छी खासी ज़िंदगी में जंग लग जाती है, अपनी आज़ादी ही ख़त्म हो जाती है। बीवी जो कहे वह करो, ना करो तो लड़ाई ही करो। मैं तो शादी में पूरा पूरा विश्वास रखती हूँ। मैं तो तुमसे न कभी ऊबूंगी, न कभी हमारा रोमांस ही ख़त्म होगा। ऐसा लगता है तुम्हें? बिल्कुल विश्वास नहीं होता। मैं तो खुद को जानती हूँ ना। ना भाई ना, मुझे ये शादी के सब्ज़बाग मत दिखाओ, मुझे मत फंसाओ इन चक्करों में, वरना वरना मेरा भी दामोदर जैसा हाल हो जाएगा। तुम्हारे जूते भी चाटूंगा, मान मनौवल भी करता रहूँगा और चांटे घूसे भी मारूंगा। बेचारा आदमी करे भी क्या, बीवी घर छोड़कर आ जाए और यार सोफे पे सजा धजा अखबार पढ़ रहा हो, कोई भी गुस्से में पागल हो जाएगा। मैं होता तो शायद मेरा भी यही रिएक्शन होता।
पिया को उसकी बात बुरी लग रही थी। तुम भला क्यों होते? तुम उसकी जगह कभी नहीं हो सकते। You know you are my dream man. तुम भला सोच भी कैसे सकते हो कि मेरे मुंह से तुम्हारे लिए कोई बुरी बात निकल भी सकती है? शायद तुम मेरे प्यार की गहराई को समझते ही नहीं। अनुराग ने उसे झट से अपने से सटाकर बड़ा सा चुम्मा दे दिया। प्यार की नापतौल तो सच में हमसे बाहर है पिया। मैं जानता हूँ तुम मुझसे बेहद प्यार करती हो। मैं यह भी महसूस करता हूँ कि मेरे तुम्हारे बीच जो कुछ भी है वह मैं किसी दूसरी औरत के बारे में कभी महसूस नहीं कर सकता। यूनिक है हमारा रिश्ता, इसीलिए शादी करके इसे बर्बाद करना बेवकूफ़ी है। इससे ज़्यादा नहीं कह सकती पिया उससे। जोर ज़बरदस्ती तो की नहीं जा सकती, कितने संकेत दे भला। और अगर शादी करनी ही नहीं उसे तो फिर यूं ही चलता रहे दोनों का रिश्ता। अरे कहाँ रहे इतने दिन? शिकागो रीजनल साइकेट्रिक एसोसिएशन की मीटिंग में भी नहीं आए। मैं तो चाह रही थी कि हम एक पैनल लें। ज़रूर अगली के लिए तुम योजना बनाओ, मैं ज़रूर शामिल होऊंगा। क्या विषय सोच रही हो? सोच रही हूँ कि हमें अब अपनी कम्युनिटी के मसलों पर बातचीत करनी चाहिए। अब जैसे हमारा तुम्हारा रिश्ता ही है, मेरी माँ कभी सपने में भी कल्पना न कर पाई होगी कि वह इस तरह पति को तलाक देगी और किसी और रिश्ते के बारे में इस तरह जुड़ी रहेगी कि सारे होने को एक नया ही अर्थ मिलने लग जाए। इसी तरह से हमारे आगे की पीढ़ी हमसे अलग होगी। हमारे परिवार इस नई भूगोल और समय में बहुत जल्द से बदल रहे हैं और इस वजह से कई तनाव पैदा हो रहे हैं। ऐसे ही पीढ़ियों की टकराहटों यानी कि जनरेशन कॉन्फ्लिक्ट्स पर बनाऊं? नो कमेंट्स। तुम सुन नहीं रहे मेरी बात। अगर तुम, अनुराग ने कहा, बात यह है कि माँ बाप ने बस ज़बरदस्ती शादी कर दी इस बार। What? You must be joking. नहीं यार, सच कह रहा हूँ, वे लोग तो तैयारी करके बैठे थे, पहुँचते इंतजाम कर दिए सब, और तुम दुधमुहे बच्चे थे जो कुछ कह या कर नहीं सके। यह क्या हो रहा था? क्या सच सुन रहे थे उसके कान? क्या अनुराग ऐसा कर सकता है? वह तो पिया से प्यार करता है, दोनों का प्यार इतना स्थायी है। हमेशा से यही तो कहता आ रहा था कि साथ जिएंगे पर शादी नहीं करेंगे। यह भी कहा था कि यह रिश्ता तो मौत तक साथ सफ़र करेगा। पिया और भी सख्ते में आ गई जब उसने अनुराग को कहते सुना, नहीं ऐसी बात नहीं, मुझे लड़की दिखाई गई थी, बला की खूबसूरत है। पिया के दिल पर जैसे किसी ने आरी चला दी। बहुत मुश्किल से मुंह से निकला, क्या करती है? अभी मुश्किल से कॉलेज ख़त्म किया है, मुझसे पंद्रह साल छोटी है। पंद्रह साल? तुम पागल तो नहीं हो गए? तुम आदमियों का भी जवाब नहीं, सारी उम्र छोटी लड़कियां खोजते रहते हो। शायद बस यही एक तरीका है अपनी मर्दानगी साबित करने का।
क्यों, तुमको भी शक हो रहा था क्या अपनी मर्दानगी पर जो यह हरकत करनी पड़ी? पिया की आवाज़ में ताना था। वह कुछ खिसियाता हुआ सा बोला, पर सचमुच बेहद खूबसूरत है, तुम देखोगी तो समझ पाओगी क्या कह रहा हूँ। एक एक नक्श तराशा हुआ, कॉम्प्लेक्शन भी ऐसा, मक्खन की लोई सा गोरा चिकना। मैं तो देखते ही खल्लास हो गया। मैंने कभी ऐसी खूबसूरत लड़की देखी ही नहीं। कद और जिस्म भी एकदम ऐसे जैसे मॉडल का होता है। गर्दन गोरी लंबी, गले में पन्ने से जड़ा चोकर जब मिली थी। सोचो, सुनहरी गर्दन पर सुनहरा चोकर, उसमें हरियाली की रंगत, आंखें चुंधियाने लगी। हरे रंग की साड़ी, वह एमरल्ड ग्रीन शेड होता है ना, एकदम चोकर से मेल खाता हुआ। मतलब कि सुंदरता के साथ साथ सुरुचि भी, सेंस ऑफ ड्रेसिंग अप। मैं तो देखते ही फिदा। ऐसी खूबसूरती मिल रही हो तो इनकार भी मुश्किल हो जाता है। यहाँ साथ लाए हो? नहीं, घर पर एक्सपेक्ट कर रही है। तबीयत ठीक नहीं रहती उसकी, ट्रैवल में भी खास खतरा रहता है। ऑलरेडी कल शादी, आज बच्चा भी, और तुमने मुझे दोनों खबरें एक साथ दी। शेम ऑन you. और तुम जो शादी कभी न करने की बात करते थे, व्हाट हैपन टू that? हो हो हो, नक्कर नकली हंसी सी हंसता है और बोलता है कि ज़रूर तुम मुझे ऐसा ही सोच रही होगी। उसने पिया को अपनी बाँह के घेरे में बांधते हुए कहा, इससे हमारे रिश्ते में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। माँ बाप को पोते पोती की बहुत बेताबी थी तो शादी करनी पड़ी, पर वह सब अपनी जगह है, तुम अपनी जगह। इससे हमारे रिश्ते पर कोई आंच नहीं आने वाली। हम वैसे ही मिलते रहेंगे जैसे आज तक मिलते रहें। यूं भी हम ज़्यादा तो कॉन्फ्रेंसों में ही मिलते हैं, बाकी वक्त तुम अपने काम में, मैं अपने काम में। फुर्सत ही कहाँ मिल पाती है, हमारे मिलने में कोई अंतर नहीं आएगा इससे। अगले महीने आ रही हूँ तुम्हारे इलाके में, तो मैं तुम्हारे पास होटल में आ जाऊँगा। होटल में? पिया पल भर को चौंकी, फिर थूक निगलती सी बोली, घर में बीवी होगी इसलिए? हाँ, बेबात जलने बोलने की कोई ज़रूरत नहीं, so don't pay much attention to it. फिर कुछ रुककर अनुराग बोलता गया, देखो पिया, जो तुम में है ना वह किसी और में नहीं हो सकता। You are a combination of beauty and brains. ऐसा बहुत रेयर होता है। तुम्हारे लिए जो मेरे मन में है वह कभी किसी और के लिए हो ही नहीं सकता। Ours is a unique relationship. जो रिश्ता तुम्हारे मेरे बीच में है वह तो किसी और के साथ बन ही नहीं सकता। देखो, शादी घर परिवार की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए की जाती है, निजी ज़रूरतों को नहीं। तुम मेरे निजी जीवन का हिस्सा हो, मेरे अंतस का, मेरे दिल की गहराइयों का। पिया को लगने लगा कि यह तो उसका वही अनुराग है। वह यूं ही इतना डर गई थी कि अचानक ज़िंदगी में कैसा तूफान मच गया। नहीं, वैसा कुछ भी नहीं है।
लेकिन पिया भीतर से कहीं हिल तो गई। यह क्या कर दिया अनुराग ने? एक बार शादी हो गई तो पिया के लिए अब उम्मीद भी नहीं रही। पिया को धक्का तो लगा ही कि अनुराग शादी कराया है, बाकी अनुराग की बातों में उसे सच्चाई दिख रही थी। अचानक दुनिया में वापस आते हुए वह बोली कि हम लोग जल्दी जल्दी पैनल का टॉपिक डिस्कस कर लें, किसको क्या क्या विषय लेने हैं। अनुराग भी मन की बात कहकर हल्का होया था, कुछ कुछ गंभीर होकर बोला, ठीक है, कोई टॉपिक सोच लेते हैं। हमारी कम्युनिटी पर देखा जाए तो सबसे बड़ी समस्या यही है। ध्यान में आ रहा है कि सलमान अखबार का कोई लेख पढ़ रहा था, उसमें इंडियन पाकिस्तानी इमिग्रेंट्स की ही बात हो रही थी। उसमें कुछ मुस्लिम परिवारों की केस स्टडीज़ की है। जाने तो मुझे नहीं होगा किसी मुसलमान को बुलाना। ये क्या कह रही हो, किसी अमरीकी स्कॉलर को बुलाते हैं, एक श्रीलंकाई साइकेट्रिस्ट भी है, उसे किसी कॉन्फ्रेंस में मिली थी, शायद कनाडा में काम कर रहा है। क्या मतलब मुसलमान नहीं पसंद या उस पर की गई रिसर्च? क्या बात है, मुझे तुम्हारी बात में कोई तुक नहीं नज़र आ रहा। ज़्यादा सवाल मत करो मुझसे, पर मुझे भी तो समझना है। जानते तो हो, इन्हीं के मारे तो हमें अपना घर छोड़ना पड़ा था। आए दिन हमले, कहर भी रहा हुआ सारे कश्मीर में। I can't deal with them. Piya तुम यहाँ दूसरी दुनिया में हो, हम पैनल की बात कर रहे हैं, इंटेलेक्चुअल डिस्कशन की। अनुराग ये घाव तो उम्र भर भी नहीं भरने वाले, अभी भी दहला देती हैं वे खौफनाक यादें। ओ Piya, you can't be mean to all Muslim. Salman का तो उसमें कोई हिस्सा ही नहीं, सारे ऐसे ही होते हैं धर्म के पक्के। हम उनकी नज़र में काफिर हैं, हमें मारकर उनको बहिश्त मिलता है, जन्नत मिलती है। कितनी अमानवीय सोच है। सारा कश्मीर हम हिंदुओं से खाली करवा लिया, या मार डाला या हमें भागना पड़ा। यह कैसी इंसानियत है? ऐसी खतरनाक नस्ल से तो मुझे कोई वास्ता नहीं रखना। पिया प्लीज़, ये कैसी सोच है तुम्हारी? पहले बंटवारे में पंजाबियों को मारा, मेरी माँ की मौसी का सारा परिवार इन कुत्तों ने ख़त्म कर डाला, अब कश्मीर पर जुल्म ढा रहे हैं। I just can't stand them. अचानक जैसे उसे एहसास हुआ, बोली, इस बारे में मैं कोई और बात नहीं करना या सुनना चाहती, जस्ट ड्रॉप it. Panel की बात अधूरी रह गई, पर उस कॉन्फ्रेंस में अनुराग आ ही नहीं पाया। जब पिया ने फ़ोन किया तो अनुराग ने बताया कि उसकी बीवी की डिलीवरी की तारीख पास है, कहीं ऐसा ना हो कि पीछे से कुछ हो जाए तो मुश्किल होगी। इसीलिए उसने फैसला किया है कि वह शहर से कहीं बाहर नहीं जाएगा। यहाँ किसी के लिए कोई नहीं ठहरता, सब भाग रहे हैं, कहीं भी बस भागम भाग लगी है, चाहे उसी एक घर में। पिया भी किसी के लिए नहीं रुकी, अनुराग के लिए भी नहीं।
अनुराग को जब भी चैन और सुकून की तलाश होती है, वह पिया को फ़ोन कर देता है और कहता है, मेरे मन का सुख तो तुम ही हो पिया, सच मैंने भी शादी करके क्या झंझट मोल ले लिया है। तुम ना हो तो भला मैं जाऊंगा कहाँ? कितना ज़रूरी है तुम्हारा मेरी ज़िंदगी में होना, वरना मैं तो पागल ही हो जाऊंगा। पिया भी उसकी बाहों में लेती और सारी दुनिया भूल जाती, जैसे उसकी हस्ती का अंतिम छोर अनुराग ही था। अनुराग के आगे कुछ नहीं, अनुराग से पहले कोई नहीं, अनुराग के बाद कोई नहीं, सब कुछ अनुराग ही अनुराग। उसके साथ बिताए एक एक पल में वह पूरी ज़िंदगी के हर सुख को पा जाती। अनुराग की वह शादी बहुत देर नहीं चली। कुछ साल बाद किसी सहकर्मी से ही सुना था उसने कि आजकल अनुराग किसी पोलिश लड़की के चक्कर में है, पत्नी को तलाक दे दिया है, वह बच्चे को लेकर अलग हो गई हैं। अनुराग मिला तो उतने ही उल्लास से जैसे हमेशा मिलता था। यार खासी चपत लगी शादी करके। कोर्ट ने फैसला दिया है कि पाँच हज़ार महीना बच्चों का खर्च देना होगा मुझे। बिना बात ही टिप्पस लग गई। क्यों, बच्चे भी हैं तुम्हारे? पिया ने कहा था। बड़ी बेरहम हो तुम भी, बच्चों का सुख तो वह ले रही है और जेब मेरी काट रही है, तो फिर साथ क्यों नहीं रहते उसके? खर्चा कम हो जाएगा। और उस पोलिश लड़की से बीच में बात काट कर अनुराग बोला, वो तो वैसे ही आकर्षित हो गया था। प्यार तो तुमसे ही करता हूँ, जो रिश्ता तुम्हारे साथ है वह तुम्हारे ही साथ रहेगा, बाकी सब आते जाते रहेंगे, हमारी दोस्ती। अनुराग एक बात सोच रही थी, तलाक तो तुमने ले ही लिया है, पर तुमसे शादी नहीं करने वाला। एक शादी करके ही पछता रहा हूँ। एक ही सही फैसला किया है मैंने तुम्हारे साथ रहने का, और वो दोस्ती का, दोस्ती और नो शादी। अब इसे बदलने की कोशिश मत करना। You are incorrigible. जो कुछ भी कहना हो कह लो, अपनी बात पक्की है, नो मैसिंग अप। निशांत से अजीब किस्म की दोस्ती थी पिया की। अक्सर पिया को लगता कि जिस तरह का पुरुष वह अपने लिए चाहती है, निशांत ठीक उसे उल्टा था। पर फिर भी कुछ ऐसी बात थी कि दोनों के बीच में रिश्ता घना हो गया था। दोनों ने ही यह फैसला किया कि अब वे साथ रहेंगे। पिया का घर बड़ा था। उसने निशांत से कहा कि वह अपना अपार्टमेंट छोड़कर उसके घर में शिफ्ट हो जाए। साथ रहने का बहुत सुख होता है, उस सुख आराम की बुरी तरह से आदत भी पड़ जाती है। उन दोनों को ही एक दूसरे की आदत हो गई थी। रोहन भी जब तब आता उसकी निशांत से खूब पट। पिया ने जान लिया था कि अनुराग ही उसके रोमानी आकर्षण का केंद्र था, पर उसके साथ घर नहीं बनाया जा सकता था। अगर ज़िंदगी के साथ आराम से टेक लगाकर जीना है तो निशांत ही सही पात्र हो सकता था। निशांत के साथ पूरी ज़िंदगी जी जा सकती है। इसलिए दोबारा बोली, तुमने सुनी नहीं मेरी बात? मैंने तुमसे एक सवाल पूछा है, इसका जवाब तो देना ही होगा। Lady, if you think I am ever going to marry you then you are mistaken, I will never marry you. Piya ऐसा साफ कटा हुआ जवाब सुनकर जैसे सख्ती में आ गई। मुंह में जैसे जबान ही नहीं थी। हाथ कांपा, वाइन का ग्लास हाथ से छूटने के हुआ। वाइन की कुछ बूंदें उसकी पोशाक पर छलकी। उसने कांपते हाथों से ग्लास काउंटर पर रखा जो कि गिरते गिरते बचा। जब से निशांत ने पिया का प्रस्ताव ठुकराया था तब से पिया के मन में बिन बात उसके प्रति गुस्सा और क्षोभ पैदा होता रहता, जबकि बर्ताव में निशांत बिल्कुल उल्टा था। वह हर तरह से पिया का पति से भी बढ़कर ख्याल रखता। एक दिन पिया की तबीयत काफ़ी ख़राब थी तो सुबह दफ्तर में फ़ोन करके सिक लीव ले ली। पिया की सारा दिन देखभाल करता, डॉक्टर के पास दिखाया, टेस्ट वगैरह करवाए। पिया को अपेंडिसाइटिस का ऑपरेशन कराना पड़ा था। निशांत ने उसकी पूरी देखभाल की। उसके लिए सब्जियों और मुर्गी को ताज़ा ताज़ा सूप बनाता, कभी सब्जी भाप में पकाकर खिलाता, खूब हल्का खाना कि पिया जल्दी से जल्दी दुरुस्त हो जाए। उस साल की उसकी पूरी छुट्टी पिया की खातिर में ही गुजर गई। माँ बाप से मिलने भारत भी नहीं जा सका और फिर पिया को भी जब भारत जाना होता उसे हवाई अड्डे तक छोड़ने चला जाता। भीतर भीतर उसे यह भी लगने लगा था निशांत उससे प्यार ज़रूर करता है, चाहे इजहार ना करे। उसके कर्म तो इजहार करते ही हैं। एक बार पिया ने ऐसा ही कुछ कहा तो निशांत ने एकदम नकार दिया था और कहा था, अगर किसी को दोस्त मानता हूँ तो उसके प्रति मेरी अपनी जिम्मेदारी भी निभाता हूँ, इसे हमारी दोस्ती ही समझना, कोई और भी होता तो मैं यही करता। निशांत के अपने कोई मित्र नहीं थे, माता पिता भारत में थे जिनसे मिलने वह साल हफ्ते दो हफ्ते के लिए चला जाता था। पिया और निशांत ने कई छुट्टियां साथ यूरोप में बिताई थी, मिस्र भी घूम आए थे। वह पिया के साथ उसकी सहेलियों के घर भी जाने लगा था। निशांत ज़्यादा बात नहीं करता था, पर एक बार कुछ गहरा नशा होने लगे तो खूब खुलकर बोलता था। सुनने वालों को उसकी बात आम लोगों से हटकर कही हुई बातें विध्वंसात्मक भी लगती थीं। पिया को इन दिनों निशांत से बहुत चिढ़ लगने लगी थी। चूँकि इन दिनों वह शराब नहीं पी रहा था, अजीब गुमसुम चुपचाप सा रहता। एक दिन उससे बोल भी दिया, तुम्हारे इस आत्मानुशासन के साइड इफ़ेक्ट्स तो बड़े खतरनाक हैं। पर निशांत बात करने के मूड में ही नहीं था, तो पिया को कोई जवाब नहीं मिला। वह दफ्तर से सीधा घर आ जाता। अक्सर पिया आती तो वह घर बैठा होता। ज़्यादातर कोई खेल या मैच या खबरें लगी होती टीवी पर। अचानक उसे खींच आ जाती, कोई घर में निठल्ला बैठा है। उसका मन होता कि वह घर में आए तो बस वैसे ही अकेला चुपचाप उसका इंतज़ार करता हुआ घर हो जैसा पहले हुआ करता था। बार बार यही बात मन में उठती कि आखिर पिछले पंद्रह सालों से निशांत के साथ क्यों रह रही है, दोनों के बीच कुछ भी नहीं है। निशांत तो ऐसा पत्थर दिल, ऐसा निर्मोही है कि इसका उसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता।
उसे निशांत से कहना ही होगा कि अब वे साथ नहीं रह सकते। पिया को अपना घर वापस चाहिए। वह नहीं चाहती कि उसके घर आने पर कोई अनाधिकार पहले ही उसकी जगह पर धावा बोले। नहीं, बिल्कुल नहीं, पिया ही सब कुछ करे, शॉपिंग करे, खाना बनाए, किस लिए पाल रही है निशांत को? फिर निशांत और पिया के बीच खाई बढ़ने लगी। निशांत ने महसूस किया कि पिया वीकेंड पर भी किताबों में घुसी रहती है, लेकिन निशांत ने कोई सवाल नहीं किया, कोई आपत्ति नहीं की। एक दिन पिया ने उससे कह ही दिया, मैं सोचती हूँ हमें साथ नहीं रहना चाहिए। तुमको तो फ़र्क पड़ता नहीं, मुझे भी अब नहीं पड़ता, तो let us live separately. पिया का अंतिम वाक्य न केवल निशांत को झटका दे गया, खुद पिया को भी झटका देता हुआ उसके मुंह से बाहर निकला। निशांत कुछ पल जैसे उसका चेहरा पढ़ने की कोशिश करता रहा। क्या सचमुच पिया गंभीर है? क्या सचमुच अलग रहने की मांग कर रही है या सिर्फ नखरा दिखा रही है? अपने शब्दों को जैसे तोलता हुआ बोला, तुम हमेशा की तरह इम्पल्सिव तो नहीं दिख रही हो। देखो, इम्पल्स के वश में आके फैसला मत लेना, क्योंकि एक बार चला गया तो लौटूंगा नहीं। पिया कुछ भी सुनने को तैयार नहीं थी। इस बात अपनी बात पर टिके रहना बहुत ज़रूरी था। ठीक है, पर एक दो महीने चाहिए होंगे मुझे, अपार्टमेंट देखना होगा। पंद्रह साल पहले जब दोनों ने साथ रहना शुरू किया था तो दो साल तक निशांत ने अपना अपार्टमेंट रखा, फिर स्थायित्व और एक आरामदेह सह अस्तित्व पक्का सा हो गया था और निशांत को लगने लगा वह और पिया अब साथ रहेंगे तो ये इस अपार्टमेंट को छोड़ देते हैं, अब तो नया ढूंढना ही पड़ेगा। ठीक है, तुमको जो जो चाहिए ले जाना, बस मैं अकेली रहना चाहती हूँ। जिस दिन निशांत अपना सामान लेकर चला गया, पिया के मन में ऐसी शांति आई जैसे कि कब से वह निशांत के जाने का इंतज़ार कर रही थी। फिर भी सालों से साथ रहने वाले इस रिश्ते की अहमियत भी उसके भीतर कहीं छिपी हुई थी। रात भर रोना भी आता रहा, क्या सही किया उसने? फिर खुद को जवाब देती रही, सही ही किया। निशांत समझता क्या है खुद को। अगले दिन खुद ही फ़ोन कर दिया और बोली, देखो हम साथ नहीं रह सकते, पर इससे हमारी दोस्ती ख़त्म नहीं हुई है, मिलेंगे। निशांत ने सिर हिलाते हुए कहा, I understand lady. पिया थी तो अमेरिका में ही, लंदन नहीं गई थी। यह सब किसी ने उसका ईमेल पता चुराकर उसके पतों की सूची को किसी तरह हथिया कर किया था, ताकि जो रकम भेजी जाए वह उस स्कैम करने वाले के हाथ में लगे। होने को उसकी एक सहेली के साथ भी ऐसा हो चुका है, पर पिया के साथ पहली बार हुआ। कुछ दोस्तों ने पूछताछ भी की, पिया ने उस पते पर रोक लगवा दी, पर एक व्यक्ति जो उसके बारे में सचमुच बहुत चिंतित था और उसे फ़ोन पर संदेश छोड़े, ईमेल भेजी कि पता भेजो, तुमको जल्द पैसे भिजवा देता हूँ, वह था निशांत। पिया को उसका सरोकार बहुत छू गया। निशांत ने उसे संपर्क स्थापित करने में कोई कसर न छोड़ी। हर कहीं निशांत के छोड़े हुए संदेश थे, घर, दफ्तर, मोबाइल, ईमेल।
निशांत को भी अंदाज तो था ही कि यह सब झूठ मूठ की ईमेल थी, पर फिर भी वह पिया से संपर्क करने को आकुल सा हुआ आया था। उसके संदेशों से भी झलक रहा था कि वह पिया का हालचाल जानना चाहता है। मन कहता रहा कि ज़रूरत पड़ने पर निशांत हमेशा उसके लिए उसके साथ होता है। यह बात पिया को समझ में क्यों नहीं आती? वह चाहे मुंह से प्यार करने की बात कहे या न कहे, शादी के बंधन में बंधने से इनकार कर दे, लेकिन पिया के प्रति उसका गहरा सरोकार नगण्य नहीं था। शायद ईमेल एक बहाना भर था। निशांत का सहयोग पिया का दिल छू गया। उसे लगा कि कुछ भी हो, अगर पिया को ज़रूरत पड़ेगी तो निशांत कभी भी पीछे नहीं हटेगा। यही ईमेल संभवतः अनुराग के पास भी गई होगी, लेकिन उसने पिया से कोई संपर्क नहीं किया। यह कैसी मनोविश्लेषक है वह, सारी दुनिया की गुत्थियां तो सुलझाती फिरती है, पर अपने संबंधों की तह तक पहुंचना कितना मुश्किल है, या कि अनदेखा ही किए रहती है। धीरे धीरे समय व्यतीत हो रहा था। जल्द ही पिया को दादी बनने की खबर मिलती है। खुशी की एक तरंग उसके भीतर तैर जाती है। शादी चाहे जब भी हो, हो या ना हो, दादी तो वह बनेगी ही बनेगी। पिया अब भी अनुराग को दिल की गहराइयों से चाहती है। किसी का साथ बरसों तक रहे तो वह एक आदत ही बन जाता है। अनुराग भी क्या कभी न छूटने वाली बस एक आदत ही है जिसके बिना जीना में मुहाल हो गया है। पिया को कोई आगाह करता है, जैसे जहाज का पंछी मुड़ मुड़ कर जहाज पर ही लौटता है। यही तेरी नियति है, पिया का जहाज है, अनुराग है तो है। कहानी को सुनते हुए जब आप सभी मेरे साथ यहाँ तक आ गए हैं तो कृपया मेरी इस कहानी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।